आपको पता है कि नाइनटीन नाइंटी फाइव में जब elon musk ने अपनी पहली कंपनी जिप टू शुरू की थी, तब वो वन हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स यानी करीबन अस्सी लाख रुपए के कर्ज में थे। दोस्तों इतना रिस्क, मतलब खुद के लगे हुए हैं और फिर भी हिम्मत है अपने पहले स्टार्टअप में इन्वेस्ट करने का। गाइस इतनी हिम्मत ना कोई आम आदमी दिखाई नहीं सकता। किसी को अपने ऊपर इतना भरोसा कैसे हो सकता है? मतलब बाई चांस अगर जिप टू फेल हो जाती तो दोस्तों उनका कर्ज डबल भी हो सकता था। लेकिन हम सबको पता है कि भाई elon musk कोई आम इंसान नहीं है, इलॉन एक ट्रू जीनियस है और हम सबके इंस्पिरेशन भी। और रिसेंटली मस्क ने अपनी कॉलेज लाइफ की एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी ट्विटर पे शेयर की है। बात यह थी कि नाइनटीन नाइंटी टू में Elon Musk University of Pennsylvania में पढ़ते थे, तो उन्होंने अपने दोस्त के साथ ऑफ कैंपस एक रूम रेंट पे लिया। लेकिन प्रॉब्लम ये हुई कि इलॉन के पास रूम रेंट देने के पैसे नहीं थे, क्योंकि वो खुद यूनिवर्सिटी में स्कॉलरशिप के थ्रू पढ़ रहे थे। तो मस्क ने एक आइडिया सोचा। उन्होंने क्या किया, अपने उस घर को एक क्लब हाउस में कन्वर्ट कर दिया और पाँच सौ लोगों को इन्वाइट करके हर बंदे से पांच dollars as an entry fees ली। दोनों दोस्त के पास एक महीने के भी पैसे नहीं थे रेंट देने के लिए, लेकिन इस खुराफाती जुगाड़ से वो लोग छह महीने के रूम रेंट इकट्ठा करने में सफल रहे। और आज यही बच्चा जिसके पास एक टाइम पे रेंट देने तक के पैसे नहीं थे, आज की डेट में दुनिया का सबसे अमीर आदमी बन के बैठा है। नंबर टू, आप ऐसे लोगों को जानते हो जो हमें वार्न करते हैं कि भाई ऐसा मत कर, यहाँ मत जाइयो, ये नहीं करना चाहिए, और बाद में हम देखते हैं कि जो उन्होंने हमें मना करा होता है वो खुद कर रहे होते हैं। आप जरूर जानते होंगे ऐसे लोगों को। लेकिन अगर मैं कंपनीज में ऐसे बंदे का नाम बताऊं तो वो कोई और नहीं बल्कि अपना कोलगेट है। जी हाँ, जब कोलगेट नई नई आई थी तो उन्होंने देखा कि लोग अपने दांत चारकोल से साफ करते थे, तो लोगों को क्या ही जरूरत पड़ेगी किसी टूथपेस्ट कंपनी की। और ये एकदम जेन्युइन रीजन है, जब मुझे किसी प्रोडक्ट को यूज करने की नीड ही नहीं होगी तो मैं क्यों उस प्रोडक्ट को खरीदूंगा, है ना। तो कोलगेट कंपनी ने लोगों को जा जाकर बोला कि अरे तुम पागल वागल हो क्या, तुम्हें नहीं पता कि चारकोल हमारे दांत और हमारे गम्स के लिए कितने हार्मफुल हैं। और गाइस ऐसा कुछ था भी नहीं, वो बस लोगों के मन में चारकोल को लेकर डर पैदा कर रहे थे। तब सबने बोला ठीक है, तो अब इसका सॉल्यूशन क्या है, हम अपने दांत साफ करें तो करें कैसे? तो इस कंपनी ने बोला सिंपल है, हमारा टूथपेस्ट यूज करो, इसमें आपको एक परसेंट भी चारकोल नहीं मिलेगा और ये हमारे दांत के लिए हंड्रेड परसेंट सेफ और हेल्दी भी है। तो लोगों ने डर के मारे उनकी बात सुनी और कोलगेट टूथपेस्ट को यूज करना शुरू किया। यहाँ तक तो टू बी वेरी ऑनेस्ट मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं थी। मुझे हंसी तब आई जब पता चला कि इस टूथपेस्ट कंपनी ने अपना एक और प्रोडक्ट निकाला है कोलगेट चारकोल नाम से, जो दावा देती है कि ये और बेटर और हेल्दी है हमारे दांत के लिए। मतलब सच में हद है। एक टाइम पे जो उन्होंने खुद मना करा था, आज वही कॉन्सेप्ट लेके अपना नया प्रोडक्ट लॉन्च कर रहा है। पता है, बस लोग पूरी तरह से भूल चुके हैं कि कभी कोलगेट नहीं एक टाइम पे सबको चारकोल यूज करने से मना करा था। नंबर थ्री, मार्क जुकरबर्ग को जानवरों को मारने का काफी शौक है। यही नहीं, लगभग सारे ही बिलियनर्स के खाने पीने का स्टाइल अलग ही लेवल का होता है। जैसे वॉरेन बफेट दिन से लेके रात तक सिर्फ जंक फूड ही खाते रहते हैं और एक बार स्टीव जॉब्स ने इतने गाजर खा लिए थे कि उनका स्किन ही ऑरेंज कलर का हो गया था। लेकिन ये सब भी अपने मार्क भाई को टक्कर नहीं दे सकती। दो हज़ार ग्यारह में उन्होंने सबके सामने कहा कि अब वो वही जानवर को खाएंगे जिन्हें वो खुद मारेंगे। जी हाँ गाइज, ये बात ट्विटर के फॉर्मर सी ई ओ जैक डोर्सी ने भी रिवील किया था।
उन्होंने कहा कि मार्क को मीट इतना पसंद है कि वो एक टाइप के खा खा के बोर हो चुके हैं। हंटिंग के इतने शौकीन हैं कि वो अपने निशाने पक्के करने के लिए हर सैटरडे संडे तीर धनुष से प्रैक्टिस करते हैं। ये सब जान के लोगों ने मार्क जुकरबर्ग का बहुत मजाक उड़ाया। जैसे एक ने कहा कि मार्क अपना पेट भरने के लिए जानवरों को वैसे ही खत्म करते हैं जैसे अपनी कंपनी फेसबुक को टॉप पे रखने के लिए स्मॉल कंपनीज को। लेकिन गाइज एज सच मुझे तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं लगती। वैसे आपका इसमें क्या कहना है, कितना वॉयलेंट होना सही है कि नहीं, मुझे कमेंट से जरूर बताना। And thank you so much for watching.